तो आज हम बनाएंगे एकदम मज़ेदार और एकदम चटपटी सोया बिन की सबजी ये सुखी सबजी बनेगी इसमें जादा ग्रैवी वगेरे नहीं रहेगी ये एकदम ड्राइ सबजी ये रोटी या फिर पराथे के हिसाब से बनाएंगे आज हम ये सबजी तो चलिए शु मैंने थोड़ा सा कटकर लिया था च्छोटे सोकार करना के लिए एक घंटा मैंते इसे बाद लेता है खूप सांटे प्यास ये मैंने चार से पाफ़ बड़े साइस के प्यास ले लिए थे और इससे हए लंबा-लंबा कट लिया था之前 Elena cielo 1 बाखने और प्यास इसमें काफी ज् लाइची बड़ी लाइची आप इसमें तेजपता भी एड़ कर सकते हैं लॉंग मीरी और दालचीनी का तुकड़ा बस यही खड़े मसाले यूज करने हमें और फिर इसके बाद मैंने आच से दस लहसून की कलिया ले ली थी इसे फाइनली चॉप कर लिया था और इसमें लहस उनकी कॉंटिटी भी हमें और फिर इसके बाद मैंने कुछ हरी मिर्ची और कुछ लाल मिर्ची यह भी ले ली थी अगर आप कम तीखा पसंद करते हो तो आप थोड़ा सा मिर्ची की कॉंटिटी भी कम कर सकते हैं और फिर इसके बाद मैंने दो मीडियम साइज के टमाटर ल पादनुसा नमक और फिर एक छोटी चमच जीरा और दो से तीन बड़ी चमच तेल सरसो का तेल लिया है मैंने इसके बाद हमें एक कड़ाई ले लिये हैं और इसमें तेल डालना है और फिर इसके बाद मैंने जीरा और फिर लहसुन एड़ कर लिया था और कुछ खड़े मसाल और फिर इसे अच्छे से fry होने देना है, थोड़ा यह लेसुन का कच्छापन जो है न, वो थोड़ा निकल जाया, और फिर इसके बाद हमें add करनी है, लाल मिर्ची और हरी मिर्ची, और फिर इसके बाद मैंने ये जो चौप की हुए प्याज है न बस इसे भी एट कर लिया है और इन सब मसालों को अब अच्छे से मिक्स कर लेना है और थोड़े से प्याज ट्रांसपरेंट होने के बाद हमें इसमें सुखा धनिया एट करना है और फिर इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेना है और फिर इसके बाद मैंने अट कर लिया है स्वादनुसा नमक और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और फिर इसके बाद आजी छोटी चमच हल्डी पाउडर और इन सब को अच्छे से मिक्स करके दो से तीन मिनीट तक ढखकर पकाना है ताकि ये मसाले अच्छे से कुक हो जाए और फिर दो से तीन मिनीट के बाद ये मसाले कुक हो चुके है और ये देखिए तेल छूट चुका है अब ये मसाले हमारे अच्छे से कुक हो चुके है अब हमें इसमें add करना है chop किया हुआ टमाटर और फिर इसे भी अच्छे से mix करने के बाद हम इसमें add करेंगे soak किये हुए soya bean के chunks और इसे अच्छे से mix करते रहना है और फिर इसे हमें 10 से 15 मिनिट फिर से ढख कर पका लेना है 10 से 15 मिनिट हो चुके हैं और आप इस सबजी को रोटी या फिर पराठे के साथ भी खा सकते हैं और ये खाने में काफी जादा टेस्टी बनती है और ये सबजी को कोई भी पसंद करेगा जिसे सोया भी नहीं भी पसंद हो न उसे भी ये सबजी एक बार आप जरूर प्लीज बनाके खिलाईए ये सबजी काफी जादा टेस्टी बनती है और इस सबजी को बनाने में मैक्सुमम 20 से 25 मिनीट लगते हैं बट ये एक बार बन जाए तो फिर ये बहुत जादा टेस्टी बनती है और इसे एक बार बनाएंगे आप मेरी स्टाइल से तो आप इसे बार बार बनाएंगे और ये काफी अच्छी लगेगी तो आपको अगर ये मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब तो माई यूटूब चैनल थैंक यू